एक सरकार और मुख्यमंत्री जो अपना बहुमत साबिक करना चाहते हैं जो कोरोना और आर्थिक संकट पर विधान सभा बुलाना चाहते हैं जो उन सारे व्यक्तियों का एक बार में मुख बंद करना चाहते हैं जो कहते थे के कॉंग्रेस के पास बहुमत नहीं कॉंग्रेस का बहुमत तो यहां खड़ा है राजस्तान के राजपाल जी की द्योड़ी पर राजस्तान की विधान सभा का बहुमत यहां खड़ा है राजस्तान के आदर्णिये राजपाल जी की द्योडी पर और हम सब एक ही गुहार लेकर आए अशोक गहलोज जी के नेत्रितम में कॉंग्रेस पाल्टी की सरकार के पास सम्पूरन बहुमत है और हम कोरोना से लड़ने आर्थिक संकट से लड़ने राजस्तान की आठ करोड बहादूर जंता की भलाई के लिए विदान सबा का सत्र बुलाना चाहते सारे विदायक बहुमत से इसी दर्खुआस के साथ आज राजपाल जी की द्योडी पर उपस्तित हुए जैसा माननीय मुख्यमंत्री जी ने आपको कहा था कि हमें राजपाल जी के आदेश का इंतजार रहेगा आदर्णीय राजपाल जी जिनका अपना लंबा राजनितिक अनुभव है उन्होंने खुले मन से ना केवल मुख्यमंत्री जी को बलकी हम सब को ये कहा के वो समिधान की अनुपालना करेंगे बगेर किसी दवाब और दुवेश के उन्होंने ये भी कहा के कुछ टिपनियां लिखकर उन्होंने मुख्यमंत्री जी को एक छोटा सा आदेश बेजा है चैसे ही मंत्री मंडल उन्हों टिपनियों का निदान कर देगा तो समिधान की धारा 114 के तहट वो महमहिम राजपाल जी वो समिधान की अनुपालना के लिए करता हुए बद हैं हमें महमहिम राजपाल जी की के इस आश्वाशन पर के वो आर्टिकल 144 में मंत्री मंडल की सिफारिश को मानने के लिए करता हुए बद हैं हमें एक बुजर्ग और परिवार का मुख्या होने के नाते उनकी बात पर आज उन्होंने ये जब कहा तो बात पर विश्वास है मंत्री मंडल की बैठक मुख्यमंत्री जी के नेत्रितम में फिर बैठेगी और अगर कहीं कोई शंका है तो उसका निदान करके मुख्यमंत्री आज ही या कल सुबह तक आज रात को ही मुख्यमंत्री जी ने मंत्री मंडल की बैठक बुलाई है लगबग साड़े नो बजे आज ही उसका निदान निकाल कर आज ही राजेपाल जी को भेज देंगे ताकि विदान सभा का सत्र हो झाल